नमस्ते दोस्तों, TRS clips हिंदी में आपका स्वागत है। सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकॉन दबाइए and enjoy the clip. I feel कि हमारे धर्म में जितने भी गॉड्स होते हैं, जितने भी भगवान होते हैं, उनकी एक कोर मैसेजिंग होती है। जैसे कि मेरे लिए शायद कृष्ण भगवान की कोर मैसेजिंग है गाइडेंस, ऑप्युलेंस, कि लाइफ को आगे कैसे लेके जाए। वो मेरे लिए खुद के लिए वो एक पर्सनल ओपिनियन है। I am sure कि आपने भी एक पर्सनल ओपिनियन फॉर्म किया है शिव जी के बारे में इतने ज़्यादा टेक्स्ट पढ़ने के बाद। तो शिवा की कोर मैसेज क्या है मैनकाइंड के लिए? मैं आपसे ये नहीं पूछा कि ये एक एलियन थे या क्या ये एक असली योगी थे।
मैं ये कहना चाहूँगी कि शिवा कभी शक्ति के बिना नहीं जी पाते।
ओके
आ, आपने वो कहानी सुनी है कि गणेशा कैसे बने थे, है ना?
जी। हम्म।
वो पार्वती नहा रही थी उनने, तो कितना डरते थे वो पार्वती से। और शिव और ये मेरा, आप मेरा पर्सनल ओपिनियन बोल रहे हैं, ये मैं आर्कियोलॉजिकल फैक्ट नहीं बता रही हूँ, ये मैं अपना पर्सनल ओपिनियन बता रही हूँ।
हम्म। नहीं नहीं श्योर।
तो मेरे स्टडी में जितना मैंने शिव जी के बारे में पढ़ा उतना मैं शक्ति को रिस्पेक्ट करने लग गई। Shiva is male, Shakti is female. Shiva is a celestial, Shiva भगवान ऊपर से आते हैं, शक्ति धरती से आती है। दुर्गा, you know, Kamala, Kali, Baglamukhi, Chamunda, ये जो गॉडेसेस, अगर आप इनकी शक्लें देखें, ये बहुत डरावनी है। You can't mess with them. और अगर उनको गुस्सा आ गया, वो एक घूट में ये पूरा विश्व पी सकती हैं। तो जितना मैंने शिव के बारे में पढ़ा, उतना मैंने शक्ति को रिस्पेक्ट किया, उतना मैंने सीखा कि शिव भी शक्ति के बिना नहीं एग्जिस्ट कर सकते और शिव भी शक्ति से कभी-कभी डरते हैं।
हम्म। um, मैं ये मानता हूँ कि जो भी हमारे शास्त्रों में लिखा गया है, जैसे कि ये ऐसी कहानियाँ, ऐसे फिलोसफीज, हमेशा इनमें मैसेजेस छिपे हुए होते हैं फ्यूचर जनरेशन्स के लिए।
हम्म।
जब माता के बारे में इतनी डरावनी कहानियाँ लिखी जाती है या इतने पावरफुल फिलोसफीज अटैच्ड होते हैं, इसका क्या मतलब है, हमें क्या सीखना है इससे?
हम्म। Become humble. There are अपने आप और अपनी जगह और अपना कर्तव्य को पहचानो और जानो कि आपसे बड़ी चीज़ें हैं यहाँ पर, जिसका कर्म आपको बाद में पे करना पड़ेगा। uh, लेकिन अगेन मैं एक Archeologist और आर्ट हिस्टोरियन के पर्सपेक्टिव से आती हूँ, तो ये uh, ये धर्म अधर्म की बातें जो होती हैं ये काफ़ी पर्सनल रहती हैं। uh, जो मैंने समझा, अगर मैं आर्कियोलॉजिकल पर्सपेक्टिव से देखूँ ये सारी चीज़ें, देवियों के जो मंदिर हैं, जैसे चौसठ योगिनी टेंपल, बहुत कम टेंपल हैं, वो गोल होती हैं। जो देवताओं के टेंपल हैं वो फैलिक इन शेप होते हैं, ट्रायंगल होते हैं।
ट्रायंगल की तरह।
और कैसे ये गोल, वो जो गोल चौसठ योगिनी टेंपल जो इंडिया के कुछ कुछ हिस्सों में है, उसी के आधार पे हमारा खुद का पार्लियामेंट बना है। पार्लियामेंट जो सबसे powerful institution of this country है, जब इंडिया इंडिपेंडेंट हो रहा था उनने चौसठ योगिनी का फॉर्म क्यों एक्सेप्ट किया? It is the it is the mightiest of forces. The female energy, जो शक्ति की जो क्षमता है, वो शिव भी नहीं संभाल सकते।
ये योगिक फिलोसफी में भी कहा जाता है कि अगर मान लो आप मंत्र जाप कर रहे हो तो शिव जी का मंत्र जाप कोई भी कर सकता है क्योंकि शिव जी सबके दोस्त होते हैं। पर अगर आप शक्ति की पूजा कर रहे हो तो थोड़ा ध्यान से करना पड़ता है क्योंकि वो इत, इतना पावर होता है उन मंत्रों में कि आ, अगर आप में वो कैपेसिटी नहीं है, वो क्षमता नहीं है वो उस पावर को हैंडल करने के लिए, आप पागल भी हो सकते हो।
करेक्ट। हम्म।
आप आपको वो पावर दुख या प्रॉब्लम्स भी दे सकता है।
बिल्कुल। बिल्कुल, मैं ये आपकी बात बिल्कुल मानती हूँ। जब मैं अपना डिसर्टेशन ऑक्सफोर्ड में लिख रही थी तब मेरा डिसर्टेशन एक साधना मैनुअल था जो मैं ट्रांसलेट कर रही थी संस्कृत से। वो vikramshila यूनिवर्सिटी में ग्यारहवीं शताब्दी में लिखा गया था बाय एक स्कॉलर थे दुर्जयो चंद्रा, <clears throat> उनने लिखा था ये।
हम्म।
और वो एक्चुअली तांत्रिक बुद्धिज़्म से आता है, लेकिन उसमें एक एक भगवान है हेवज्रा, जो अभी भी तिब्बत में माने जाते हैं। और ये जो साधना जो मैं बोल रही हूँ वो अभी भी तिब्बत के एक मॉनेस्ट्री, नो मॉनेस्ट्री में दिन में चार बार रिसाइट किया जाता है। अब ये साधना क्या है? मेडिटेशन है। मेडिटेशन है, आप कहाँ करेंगे, कैसे करेंगे, ये आपको बताता है। और जब आप करेंगे तो आप क्या विजुअलाइज करेंगे कि साक्षात भगवान आपके अंदर एनर्जी चैनल कर सकते हैं। आप अपने चैनल्स, नाड़ियों को कैसे खोलते हैं ताकि भगवान आपके अंदर आ जाए, और आप किस टाइप की प्रैक्टिसेस करते हैं जो काफ़ी गुप्त विद्या मानी जाती है, क्योंकि कुछ कुछ शब्द ऐसे होते हैं आपको पता नहीं चलेगा कि उसका असल में मीनिंग क्या है। लेकिन अगर आप उस रेल्म के अंदर इनिशिएट हो चुके हैं, आपके गुरु ने आपको अच्छी से ट्रेनिंग, और आपको गुरु लेना पड़ेगा अगर आप उस टाइप के प्रैक्टिशनर, देखिए जब आप रिलीजन फॉलो करते हैं, आप एक तो रिलीजन अपने घर में फॉलो करते हैं, दूसरा आप एक किस्म के प्रैक्टिशनर बन जाते हैं, आम प्रैक्टिशनर जो अपना नॉर्मल काम करते हैं और भगवान को भी मानते हैं।
तीसरा तरीका है जब आप ये दुनिया छोड़ देते हैं और पूरी तरीके से सिर्फ प्रैक्टिस करते हैं अपनी, तब आप एक गुरु भी लेते हैं, आपका अभिषेका होता है, आपको इनिशिएट किया जाता है उस रिलीजन में, आपके बहुत साल के स्टडी होते हैं, संस्कृत आपको ऐसे आनी चाहिए या जो भी स्क्रिप्ट रहेगा आपका पढ़ने का वो आपको ऐसे आनी चाहिए। जब वो आपको आ जाएगी तब आपको उन श्लोक के जो मीनिंग्स, लेयर्स ऑफ मीनिंग्स हैं, वो तभी आपको पता चलेंगे।
TRS clips hindi के इस क्लिप देखने के लिए थैंक यू दोस्तों, लव टू यू ऑल। नीचे हमने लिंक किया है इस पूरे के पूरे Podcast को, यानी पूरे एपिसोड को, उसके नीचे हमने लिंक किया है एक ऐसी प्लेलिस्ट को जिसे देखकर आपको बहुत मजा आएगा।